दोस्तों नमस्कार मैं डूमर सिंवारवार मिजुकी स्कूल से आपका संगित कर साती और हम अलंकार कर रहे हैं थाट कर रहे हैं और साथ सातर में आपको कुछ गाने भी दे रहा हूं जो बहुती सीधे और सरल है और इन गानों के मादिम से मैं आपको बताना चाहता हूं कि ज उसकी ओवाज को मिलाते हो, मिलाते हो हैं हम सारे गम करते हैं ठीक है तो वो आपका अभ्यास भी हो जाएगा कि गानों में अंगलों का अभ्यास कैसे चलता है और स्वरों के साथ बोलना कैसे होता है ठीक है अक्सर कैसे बिठाने स्वरों के साथ अब तक आप साग के साथ साग बोलता है अब आपको साग के साथ कई चीज़े दूसरी भी बोलने पड़ेगी तब आपको अनुख होगा कि अक्सरा पूर को और बोल को सौरां के कैसे डारते हैं तब गाना निकलता है, तो यह ट्रिक है, वो आपको आजाएगी, थोड़े महनुत करने पड़ेगी, आपको ध्यान से काम करना पड़ेगा, मैं आपको सरली नोटिसम भी दे रहा हूं, गाके भी बतनगा, बजा के भी बतनगा, तो साधा अन्सा, गाके मैं इस तरह से बता देते हूं, कि ये गाना साइद मास्वन पिक्चिर का है और इसमें नामी तेरी मोरली को मोर ले गए बाकी जो बचा था का ने चोर ले गए एक लान ये सीखनी आपको और दूसरा चोटा सागे जो अंत्रा है वो सीखना है वो किस प्रकार देखिए खाके पीके मोटे हो के चोर बैठे रेल में चोरो वाला बबा कटके पहुचा सीदा जेल में नानी तेरी मोरली को मोर ले गए है बस इतना है और इसको बार-बार बजाना है और आगे अंतरों भी जो बिख कर E से एक पैसा दे दे तुकंजी सी छोड़ दे नामी तेरी मेरनी को मार में गए इस तरह से बज़ा बड़ा मजाएगा आपको इसको हार्मनिल पर बिठाने पर मैं हर्मनिल पर बजा कि आपको बताता हूं तो आप इसका स्क्रीन सौर्ट भी ले ले लें यह पूरा गाना इसमें लिखा हुआ है और साधरा नोटेशन भी मैंने लिखा है और कलर के मादिम से भी मैंने समझाया कि एक ही कलर की जो लाइने हैं उन पर समान नोटेशन लगेंगे जैसे लाल कलर की है तीन लाइने तो सब के नोटेशन स माने सब को बोलना उसी तरह से हैं सेम हरे कलर की है तो उनको भी सेम बोलना है और पिले कलर की बुलू कलर की सेम रागे यानि पहले लाल कलर की लाइन को बोलना है तो उसके सामने वाली पिले कलर की लाइन को उसके साथ में बोलना है फिर हरे कलर की लाइन को बोलना है और आसम कि सामने वाली लाइन को उसके साथ में बोलना है तो यह अंतरा पूरा हो जाता है मुखी जो है इसकी जो इस्ता ही है वो उपर लिखी हुई है यह आप देख रहे हैं यह इस्ता है यहां से लेके यहां तक है फिर दूसरी लाइन यहां से सरू होगी यहां कितम होगी तो एक ह लाइन में दो तरह के नोटेसन है, आदे ये हैं, आदे ये हैं, इसलिए मैंने दो कलर किये हैं, लाल और पीला, निचे वाले आइन में अलग नोटेसन है, इधर अलग नोटेसन है, तो इधर हरा किया है, इधर ब्लू किया है, फिर वापस ये क्या, ये रिपीट होगा, ये का नोटेशन यह होगा, इसमें और इसमें नोटेशन में फरके, इसमें यह उपर नीचे वाले नोटेशन सेम है, तो आपको समझने में आसानी रहेगी. का नोटेशन, का नोटेशन में नोटेशन तेह में यह उचे विल नोटेशनी रहेगी. सिस आप से बता रहा हूं दोस्तों और यह पहले में उने बजा के बताया आपको अब बोल के बताता हूं नानी तेरे मोर में को मोर ले गए बाकी तुब चाथा काले चोर ले गए नानी तेरे मोर में को मोर ले गए बाकी जो बाचा था काले चोर ले गए खाके पीके मोटे होके चोर बैटे रेल में चोरों आला डिबा कटके पहुचा सीदा जेल में नानी तेरे मोर में को मोर ले गए बाकी जो मैं चाथा और एक चोर ले गए उन चोरों की कुब तबर ले मोटे था ने दार ने मोरों को भी कुब रमाया मोरों को भी कुब मचाया जंगल के सरदार ने नानी तेरे मोर में को मोर ले गए बाकी जो मैं चाथा काली चोर ले गए मोर ले गए पाम गए नानी तेरे सासा सारे मोर ले गए पाम गए बाकी जो बाकी जो बचा था काली चोर ले गए खाके पीके मोटे होके चोर बैठे रेल में रेल में मगन चोर बैठे गप प प चोर बैठे रेल में चोरो चोरो वाला डिजबा कट्के पौचा सिधा जेल में नानी तेरे मोरने को मोर ले गए इसी तरह से सारे अंत्रे चलेंगो दोस्तो तो आप अब्यास करें खुद मेनत करें और इसको पका करें और साथ बोलने का तो आपके ये स्वर एकदम ओके हो जाएंगे मिलते हैं अगले वीडियो में मेरा प्रयास और मेरा जो मानसे वो आपको अच्छा लगा और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्क्राइब कीजिए धन्यवाद नमस्का